PCS Current News में अभी की खबर है, Linthoi Chanambam ने जूडो में जीता स्वर्ण पदक। भारतीय खिलाड़ी Linthoi Chanambam ने हाल ही में विश्व Judo Cadet you eighteen championship में महिलाओं के सत्तावन किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है। इस स्वर्ण पदक के साथ वह विश्व जूडो चैंपियनशिप की किसी भी श्रेणी में पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। पंद्रह वर्षीय मणिपुर की निवासी Linthoi Chanambam ने पिछले कुछ वर्षों में जूडो के खेल में बेहतरीन प्रदर्शन किया है और वर्तमान में वह भारत सरकार के टॉप्स कार्यक्रम का भी हिस्सा हैं। वह वर्ष 2017 में सुर्खियों में तब आई थी जब उन्होंने सब जूनियर नेशनल जूडो चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता था। उन्होंने Inspire Institute of Sports judo कार्यक्रम से प्रशिक्षण लिया है। चलिए जानते हैं टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम यानी टॉप्स के बारे में। ओलंपिक और पैरालंपिक में भारत के प्रदर्शन को बेहतर करने के लिए युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय ने सितंबर 2014 में इस कार्यक्रम की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत देश के शीर्ष एथलीटों को यथासंभव सहायता प्रदान करने का प्रयास किया जाता है ताकि उनके प्रदर्शन में सुधार किया जा सके। इस तरह की सहायता में विदेशी प्रशिक्षण, आधुनिक उपकरण और कोचिंग कैंप के अलावा प्रतिमाह पचास हजार रुपये का वजीफा शामिल है।